जय हिंद टू ऑल the officers, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं बहुत ही अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रतीक। दोस्तों, हाल ही में वापस से इंडिया पाकिस्तान के बीच में एक मुद्दे को लेके बड़ा ही मामला गरमाया हुआ है। बिल्कुल सही आपने सुना है, क्योंकि हाल ही में भारत ने नोटिस भेजा है पाकिस्तान को और बोला है कि हमें Indus Waters Treaty के रिगार्डिंग जो उन्नीस सौ साठ में आपका साइन हुआ था, हमें इसमें पूर्ण यहां पे विचार करना चाहिए। कई सारे यहां पे हमें मॉडिफिकेशंस लाने पड़ेंगे, क्योंकि यहां पे पाकिस्तान बड़ा आरोप लगाता है कि आप यहां पे चेनाब में, आप झेलम में आप हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स बनाए जा रहे हो बनाए जा रहे हो बट अगर हम यहां पे इस एक्ट की अगर हम बात करें, जो आपका जो ट्रीटी है, इसमें साफ साफ बोला है कि भैया हम प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं, भले वो आपका कंजम्पशन के लिए ना हो, अदर पर्पस के लिए हो। पर पाकिस्तानी चीजें कहां समझेंगे, क्योंकि चीजों में थोड़ा पढ़ना पड़ता है। बहरहाल, तो यहां पे आज हम डिस्कस करेंगे Indus Waters Treaty क्या होता है, करंट इशू क्या है और इसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलती है जिसकी वजह से इतना लंबा डिस्प्यूट चल रहा है। सबको आज हम बड़े अच्छे से डिस्कस करेंगे, वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए। चलो अब यहां पे बात करते हैं दोस्तों कि भाई इंडिया ने यहां पे क्या नोटिस भेजा है। तो भाई सबसे पहले तो अगस्त थर्टी में इन्होंने भेजा था नोटिस हमारे यहाँ पे भारत सरकार ने कि भैया हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे इंडस वाटर जो हमारे ट्रीटी है जो उन्नीस सौ साठ में साइन हुआ था, हम इसमें मॉडिफिकेशंस चाहते हैं, आइए मिलकर बैठते हैं। ठीक है, दो यार तो नहीं, वो एक कहावत है ना, मिल बैठे दो यार, ठीक है, फिर आपको तो पता ही उसका क्या आगे देखने को मिलता है। ठीक है, बहरहाल तो इसमें फंडामेंटल चेंजेस की बहुत ही ज्यादा रिक्वायरमेंट है। यहां पे इंडिया ने साफ साफ बोला है Indus Waters Treaty में हमें कई सारे चेंजेस लाने पड़ेंगे। हमें उन्नीस सौ साठ का जो ये जो ट्रीटी है ये बहुत ही पुराना हो गया है, अब हमें इसमें थोड़ा सा बदलाव लाना ही पड़ेगा। और ये क्यों हमारे जो मोदी जी की जो सरकार के लोग हैं ये क्यों बोल रहे हैं? इसलिए बोल रहे क्योंकि भाई पाकिस्तान जो कभी बाज आता नहीं है अपनी हरकतों से, लगातार ब्लेम गेम करता रहता है कि हमने यहां पे क्या कर दिया भैया, हमने यहां पे चेनाब में और यहां पे किशन गंगा झेलम यहां पे बोलो हमारे हाइड्रो प्रोजेक्ट्स बने हैं वहां पे या चल भी रहे हैं, इसमें हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, लगातार हम इसका इस जो पूरा ट्रीटी है इसको वायलेट कर रहे हैं, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो इसलिए ये बहुत ही जरूरी है इस एक्ट को, इस ट्रीटी को समझना। अब क्या है आखिर Indus Waters Treaty? अब Indus Waters Treaty के हिसाब से पहले हम इसको मिटाएंगे। ये आपका दोस्तों वाटर शेयरिंग अग्रीमेंट है between India and unfortunately Pakistan, ठीक है। और यहां पे ये आपका साइन हुआ था उन्नीस सितंबर में, बस अभी देख लो अभी क्या चल रहा है हमारा, बीस इक्कीस ही चल रहा है, ठीक है। उन्नीस सौ साठ में आपका ये साइन हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच में, और इसमें यह बोला गया था कि इंडस जो नदी है और जो इसके जितने भी हमें ट्रिब्यूटरीज देखने को मिलती है छोटी छोटी, चाहे वो वेस्टर्न फ्रंट में देख लो या फिर ईस्टर्न फ्रंट में देख लो, जो रिवर्स होते हैं, इनका यहां पे बराबर तरीके से इस्तेमाल किया जाएगा। भैया आठ नौ साल का नेगोशिएशन है ये, ठीक है, उन्नीस सौ साठ में तो हुआ है ये, बट इससे पहले आठ नौ साल का पूरा नेगोशिएशन हुआ है, बहुत बड़ी बात है। तो इसमें यहाँ पे जो बीच का जो पार्टी था जिसने यहाँ पे पूरा सुलह वगैरह कराया, जो मीडिएटर का यहाँ पे काम किया, तो वो वर्ल्ड बैंक था। ठीक है, वर्ल्ड बैंक के भाई नजर में ही ये दोनों जो हमारी कंट्री है, ठीक है, पाकिस्तान भी हमारे ही है, ठीक है, इनके बीच में हमें देखने को मिलता है ये अग्रीमेंट। ठीक है, अब यहाँ पे बात करें दोस्तों, इसको साइन किसने किया था, तब यहाँ पे हमारे प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू जी, ठीक है, और first beloved prime minister of India, और यहाँ पे पाकिस्तान के जो प्रेसिडेंट है अयूब खान, ठीक है, इनके बीच हुआ था ये पूरा अग्रीमेंट साइन। कहां पे, कौन से शहर में, कराची में हुआ था। ठीक है, बहुत बढ़िया, श्री गणेश इसको करेंगे आगे। अब देखो ये इमेज बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पहले इसको हम मिटा देते, ठीक है। अब यहां पे देखो, जो भी इसके मैप को अगर समझ गया तो भैया आपका ज्योग्राफी भी आपका अच्छा हो गया, करंट अफेयर भी आपका अच्छा हो ही जाएगा। अब यहां पे देखोगे तो जितनी भी हमारी जो वेस्टर्न रिवर्स है, है ना, मैं इंडस नदी की जितनी भी जो ट्रिब्यूटरीज है ना उनकी बात कर रहा हूं, वेस्ट और ईस्ट में फैले हुए हैं, ठीक है, चेनाब, झेलम और इंडस, ठीक है। अब यहां पे देखो ये है इंडस, ये है झेलम और ये आपका चेनाब, ठीक है, ये सारा वेस्टर्न आपकी रिवर्स है, ठीक है। और इसमें इंडिया बिना किसी यहां पे रोक टोक के, इनकी ये जिम्मेदारी है कि ये पाकिस्तान में ये सारी ट्रिब्यूटरीज को अच्छे से बहने देंगे, ये पाकिस्तान का पूरा मामला है, ठीक है। बहरहाल इसमें एक आपको एक्ट भी देखने को मिलेगा, आर्टिकल है जिसमें यह भी बोला है कि इंडिया भी इस्तेमाल कर सकता है इसको, बशर्ते कि उसके कुछ सर्टेन कंडीशन और रेस्ट्रिक्शंस है, पर ऐसा नहीं कि कर नहीं सकता है। और जितने भी हमारे इंडस की ट्रिब्यूटरीज जो ईस्टर्न साइड में देखने को मिलते हैं, जैसे सतलज, ब्यास और रवि, ठीक है, ये देख सकते हो सतलज, ब्यास और रावी, इसमें पूरा हक यहां पे भारत का है, भारत इसमें कुछ भी डैम वगैरह कुछ भी बना सकता है, ठीक है। तो I hope इतना आपको यहां पे डिस्ट्रीब्यूशन समझ आ गया होगा। अब यहां पे दोस्तों बात करते हैं कि आखिर ये जो पूरा ट्रीटी है ये हमें क्या क्या चीजें यहां पे बताता है। देखो, according to article three one of the Indus water treaty, पहले तो हम इसको मिटा देते हैं नहीं तो आपको दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। इसके अंदर साफ साफ बोला है कि जो भी वेस्टर्न रिवर्स है ये सीधा पाकिस्तान के पास जाएंगे, ठीक है। कौन कौन से मैंने आपको सारे बता दिए, फिर बता देता हूं। इसमें आपका यहां पे यह था ना, थ्री ईस्टर्न हो गया और थ्री वेस्टर्न कहां गया, हाँ ये three western rivers, Indus, Chenab और झेलम, ठीक है। इन नदी में भारत कुछ नहीं कर सकता, ये तो भाई देना पड़ेगा, ठीक है, पाकिस्तान को, क्या कर सकते हैं, मजबूरी है। बट इसी आर्टिकल में यह भी बोला है कि आपका यहां पे क्या कर सकता है, इंडिया वेस्टर्न रिवर्स का इस्तेमाल कर सकता है फॉर लिमिटेड पर्पसेस। जैसे क्या क्या कर सकता है, यहां पे हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट आपका बना सकता है। अब देखो यहां पे साफ साफ लिखा हुआ है कि भाई लिमिटेड पर्पस के लिए हम बना सकते हैं वेस्टर्न रिवर्स पे, तो हमने यहाँ पे क्या गलती कर दी, अगर हम यहाँ पे बना भी रहे हैं तो उसमें क्या गलत हो गया, बट पाकिस्तान फिर भी इसको क्या कर रहा है, इसको ग्लोबल इश्यू बनाता है बेमतलब के लिए। इवन यहाँ पे अगर आप देखो कोई अगर डिस्प्यूट होता भी ना, ये याद रखना, अगर इंडस वाटर ट्रीटी में कोई भी डिस्प्यूट होता है तो इसमें आपका परमानेंट इंडस कमीशन आपका फिर बीच में आ जाता है, या आपका बॉडी आएगा। अगर परमानेंट इंडस कमीशन भी कुछ नहीं करेगा तो भैया कुछ न्यूट्रल एक्सपर्ट्स को यहाँ पे क्या किया जाएगा, यहाँ पे रखा जाएगा, एक्सपर्ट्स को बुलाया जाएगा। अगर इनसे भी नहीं होगा तो कोर्ट ऑफ आर्बिट्री, फिर यहां पे ट्रिब्यूनल का मामला बन जाता है, फिर यहां पे मैटर पूरा क्या होगा, सॉल्व होगा। अब ये एक प्रोसेस है आपका, पहले परमानेंट इंडस कमीशन के पास जाएगा अगर डिस्प्यूट होगा, ये नहीं होगा तो फिर न्यूट्रल एक्सपर्ट के पास जाएगा, अगर इससे भी नहीं होगा तो फिर कोर्ट ऑफ आर्बिट्री मतलब कि फिर ट्रिब्यूनल में मामला जाएगा, है ना, मतलब कोर्ट में मामला आप एक तरीके से मान सकते हो। पाकिस्तान यहां पे क्या बोलता है कि भैया ये भारत क्या कर रहा है, इसका एक तरीके से गलत फायदा उठा रहे हैं ट्रीटी का, तो हम डायरेक्ट कोर्ट ऑफ आर्बिट्री में जाएंगे। अरे भैया एक प्रोसेस इसको फॉलो करो, आप भी तो इस चीज को वायलेट कर रहे हो। तो ये चीजें आपको देखने को मिलती बहुत ही ज्यादा एक किस्म से प्रॉब्लम यहां पे देखने को मिल रहा है। अब यहां पे बात करते हैं डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, जैसे मैंने आपको यहां पे बताया भी कि अगर इंडस वाटर ट्रीटी में कभी भी कोई भी डिस्प्यूट आएगा तो इसमें यहां पे स्टेप बाय स्टेप इसको यहां पे क्या किया जाएगा, फॉलो किया जाएगा। सबसे पहले अगर होगा कोई भी डिस्प्यूट, परमानेंट इंडस कमीशन के पास जाएगा, ठीक है, और ये साल में लगभग इनको एक या दो मीटिंग करनी पड़ेगी। डिस्प्यूट का मैटर आ गया, अब साल में इनको एक दो बार मीटिंग करनी है, ठीक है, मान लो वन से ईयर मान लो यहाँ पे, और इस इशू को क्या करना है, डिस्कस रिजॉल्व करना है कि भाई यहाँ पे अच्छा आउटपुट आए। अगर इनसे भी, मैं अगर हट जाता हूं, अगर इनसे भी अगर ये मामला सेट नहीं हुआ तो स्टेप टू मतलब अब यहां पे हम क्या करेंगे, कुछ न्यूट्रल एक्सपर्ट्स को यहां पे बुलाएंगे। नॉर्मली ये लीगल टीम ही होती है, ये क्या करती है, जो भी इस ट्रीटी में आर्टिकल्स है उसको यहां पे जो भी टेक्निकल टर्म्स होती है उसको यहां पे इंटरप्रेट करती है, समझती है, स्टडी करती है, फिर एक नतीजे में आती है, फिर कई सारे प्रोविजंस आपको देखने को मिलते हैं। अगर मान लो ये सेकंड स्टेप भी आपका यहां पे रिजल्ट अच्छा नहीं ला रहा है, तब मामला जाता है स्टेप थ्री में, मतलब कि फिर आपका यहां पे कोर्ट ऑफ आर्बिट्री, और इसमें आपको लगभग सात मेंबर देखने को मिलते हैं इस ट्रिब्यूनल में। तो ये पूरा प्रोसेस होता है भैया अगर कोई भी डिस्प्यूट देखने को मिलता है। अब पूरा मामला है क्या, अभी जो भारत ने नोटिस भेजा उसका कुछ एक कारण भी है, करंट इशू क्या है, आइए डिस्कस करते हैं। तो भाई यहां पे देखोगे तो भारत बोल रहा है कि भाई साहब मुझे बताओ कि हम जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बना रहे हैं, किशन गंगा का आपका जो रतले प्रोजेक्ट है, मैं यहाँ पे बता देता हूं, ये झेलम की नदी अगर आपको दिख रही है, झेलम की नदी, ये किशन गंगा आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा, तो उसमें हम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बना रहे हैं और आर्टिकल के हिसाब से जो मैंने आपको बताया भी अभी, उसको हम यहाँ पे बना सकते हैं प्रोजेक्ट्स। तो प्रॉब्लम यहाँ पे क्या है, है ना। तो ये चीज बड़ा आप कह सकते हो कि इंडिया के लिए बहुत ही फ्रस्ट्रेटिंग है अगर देखा जाए तो, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि इस पूरे ट्रीटी में ऐसे कई सारे आपको मामले देखने को मिलेंगे कि यहाँ पे जो ट्रीटी है इसका कोई सोल्यूशन नहीं निकल रहा है। एक तो ये उन्नीस सौ साठ का ट्रीटी है, क्या ही इसका भी, भी होगा, बट बहरहाल हमें तो इसको पढ़ना ही पड़ेगा। ठीक है, सबसे पहले पाकिस्तान का ऑब्स्ट्रक्शन नंबर वन। अभी देखो हम क्या बात कर रहे हैं कि इस आपकी ट्रीटी में क्या क्या प्रॉब्लम्स है, ध्यान देना इस चीज को। सबसे पहले पाकिस्तान का ऑब्स्ट्रक्शन बार बार किशन गंगा और चेनाब नदी में कि हम यहाँ पे हाइड्रो प्रोजेक्ट्स नहीं बना सकते। क्यों नहीं बना सकते भाई? भाई हमारे ट्रीटी में आर्टिकल में दिया हुआ है, भले हम उसको कंज्यूम नहीं कर सकते, बट वेरियस पर्पस के लिए भी आपके डैम्स बनाए जाते हैं, है कि नहीं? तो ये पर मान नहीं रहे। और आपका दूसरा अगर आप देखोगे, दूसरा अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपका है फेल्ड डिस्प्यूट मैकेनिज्म सिस्टम। मतलब यहाँ पे क्या है कि पाकिस्तान अकेले ही सीधा बोल रहा है कि हमें यहाँ पे कोर्ट ऑफ आर्बिट्री का मामला अभी करना है, अभी सॉर्ट आउट करना है। भैया एक्ट में दिया हुआ है कि आपका एक प्रोसेस होता है डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने का, आपका परमानेंट कमीशन होता है, फिर आपका यहाँ पे देखोगे तो न्यूट्रल एक्सपर्ट्स होते हैं, फिर बाद में आर्बिट्री कोर्ट में जाओगे ना आप आप डायरेक्ट ही बोलो आर्बिट्री कोर्ट में, मामला आप खुद ही वायलेट कर रहे हो, फिर बोलो कि इंडिया यहाँ पे कर रहा है। ठीक है, तीसरा ये बहुत ही आउटडेटेड आपका ट्रीटी है भैया। उन्नीस सौ साठ का जमाना कुछ और था, अब आपका दो हज़ार चौबीस का टाइम है। यहां पे आपका करंट जियोपॉलिटिकल सिचुएशन बदल गया है, एनवायरनमेंट बदल गया है, यहाँ पे जो टेक आपकी कई सारी चीजें होती है बदल गई है। हमें इस चीज को क्या करना पड़ेगा, वापस से रिफॉर्म लाना पड़ेगा। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे दोस्तों देखो तो हमें यहाँ पे देखने को मिलता है कि ये जो पूरा जो लीगल प्रोसेस की बात करूं ये भी बड़ा सरदर्द है, क्योंकि होता क्या कभी कभी कि कभी कभी जो आपके जो न्यूट्रल एक्सपर्ट्स होते हैं दोस्तों, ठीक है, और जो कोर्ट ऑफ आर्बिट्री के जो प्रोसेस होते हैं ये कभी कभी आपके पैरेलली चलने लगते हैं, है कि नहीं? कभी आपका यहाँ पे दोनों के जो डिसीजंस होते हैं कोलाइड करते हैं, आपस में बात नहीं बनती है, फिर मीटिंग्स होती है। पर इससे हो क्या रहा है, इन दोनों की मीटिंग्स के हिसाब से पैरेलली जो आपके डिसीजंस आ रहे हैं ये चीजों को डिले ही कर रहा है, है कि नहीं? तो इसका कोई सोल्यूशन थोड़ी ना आ रहा है, बड़ा कॉन्ट्रेडिक्टरी आपको सिचुएशन देखने को मिलेगा। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। And last but not the least, हम पाकिस्तान जैसे कंट्री पे कैसे भरोसा करें? और जैसे यहां पे बोला भी गया है कि blood and water can not flow together. ठीक है, एक टेररिस्ट कंट्री है, ठीक है भाई, भारत सरकार तो ये टर्म दे रही है अभी तक। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जो हमें पाकिस्तान के साथ यहाँ पे फेस करनी पड़ रही है। और कौन कौन से हमें इश्यूज देखने को मिल रहे हैं जो कि बहुत ही कंसर्निंग है हमारे एग्जाम्स के लिए। तो सबसे पहले अगर आप दोस्तों देखोगे कि आपका सबसे ये the most important power projects बनाना नया बहुत ही मुश्किल है। जैसे मैंने अभी किशन गंगा का बताया, चेनाब का बताया, तो ये बनाना बड़ा मुश्किल हो गया है। दूसरा देखोगे कि लिमिटेड आपका वाटर यूसेज हो रहा है। अब इस ट्रीटी के वजह से, क्योंकि पुराना वाला है भैया, पॉपुलेशन बढ़ गई, उन्नीस सौ साठ में एक अलग पॉपुलेशन थी, उन्नीस सौ आपका एक अलग ही दौर था भैया, बट अभी दो हज़ार चौबीस का टाइम चल रहा है, पॉपुलेशन बढ़ गया है, कंजम्पशन लेवल बढ़ गया है। अब हम इस ट्रीटी के हिसाब से वाटर डिस्ट्रीब्यूशन को हम ज्यादा अभी तक फॉलो नहीं कर सकते, हमें रिफॉर्म की जरूरत है। तो यहाँ पे बहुत ही लिमिटेड वाटर यूसेज यहाँ पे दो कंट्रीज को मिला जा रहा है, मैं पाकिस्तान के लिए भी बोल रहा हूं। तो तीसरा, क्लाइमेट चेंज फैक्टर तो इसमें इंक्लूड ही नहीं किया। इस पूरे ट्रीटी में एनवायरमेंट का मुद्दा, क्लाइमेट चेंज का मुद्दा, इन ऐसे कोई एक्ट्स आपको इसमें देखने को नहीं मिल रहे हैं। इवन ग्लोबल वार्मिंग का मुद्दा, भैया आप किस पे डील कर रहे हो, पानी में डील कर रहे हो, ठीक है। पानी तो भैया आपका यहाँ पे क्लाइमेट चेंज से, ग्लोबल वार्मिंग से कितना इंपैक्ट होता है, क्या हमने इस एक्ट में इसका कोई जिक्र किया? कुछ नहीं किया है, ठीक है। तो ये बातें हैं। और तीसरा आपका कि ये ग्राउंड वाटर को तो कवर ही नहीं कर रहा है, है कि नहीं? इंटरेस्टिंग। इंडस वाटर ट्रीटी भाई साहब आपका यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो सरफेस वाटर है, देखो इससे भी आपका अच्छा यहाँ पे नॉलेज आ गया कि भैया इंडस वाटर ट्रीटी सिर्फ और सिर्फ जो सरफेस वाटर है उसकी बात करता है, ग्राउंड वाटर की तो बात ही नहीं कर रहा। तो भैया ऐसे कैसे चलेगा? क्यों? क्योंकि अगर आप देखोगे कि आने वाले टाइम में पचहत्तर परसेंट दो हज़ार पचास तक तो भैया ग्राउंड वाटर भी आपको क्या होगा, आपका डिप्लीट होने वाला है। तो भैया ऐसे कैसे काम चलेगा, आपको इसको भी कंसीडर करना पड़ेगा, सिर्फ सरफेस वाटर ही थोड़ी ना होता है। तो ये कई सारे इश्यूज है दोस्तों इंडस वाटर ट्रीटी को लेके, जिसके रिगार्डिंग यहां पे कई सारे न्यूट्रल एक्सपर्ट्स मान लो, परमानेंट कमीशन की बात कर लो या फिर कोर्ट ऑफ आर्बिट्री की बात कर लो, भैया मिलकर बैठ के करना पड़ेगा और रिफॉर्म्स लाने पड़ेंगे। तो नोटिस का अगर मैं आपको रिजल्ट बताऊं तो पाकिस्तान ने वही सेम घिसी पिटी बात बोली, थोड़ा डर गया था वैसे मोदी जी ने जब यहाँ पे, अगर आप बात करो उनकी सरकार ने जब यहाँ पे नोटिस भेजा तो थोड़े से परेशान हो गए, भाई क्या इस बार इंडिया ने क्या कर दिया, वापस कोई अटैक तो नहीं करने वाला है, इस बार शायद नोटिस देख के तो अटैक नहीं कर रहा है, बट बहरहाल ऐसा कुछ नहीं है। बट पाकिस्तान ने बोला कि भैया हम इसमें वही जो अभी तक होते आया है हम उसी को फॉलो करेंगे, उसी को यहां पे अप्लाई करेंगे। तो ये मामला बड़ा लंबा चलेगा अनफॉर्चुनेटली। अब मुझे बताओ दोस्तों, आपके लिए एक सवाल है कि जोजिला पास, जोजिला पास आपको दोस्तों इनमें से कौन से आपको स्टेट या यूनियन टेरिटरी में देखने को मिलता है? क्या ये लद्दाख है, सिक्किम है, हिमाचल प्रदेश है या अरुणाचल प्रदेश है? जल्दी से मुझे दोस्तों कमेंट करके इसका आंसर फटफट बता दो, क्योंकि इसी से मुझे पता चलेगा आपकी पढ़ाई एक्चुअली में एग्जाम्स के लिए कैसी चल रही है। अगर वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा जरूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें।